हेलो स्टूडेंट, आज मैं आपको sanskrit रीडर में चैप्टर थर्टीन अमृत संस्कृतम पढ़ा रही हूँ। अमृत संस्कृतम यानी sanskrit को अमृत बताया गया, अमृत रूपी sanskrit. हमारी जो sanskrit भाषा है सबसे प्राचीन भाषा है। संसार की सही प्राचीन, सबसे प्राचीन भाषा sanskrit भाषा है और सभी भाषाओं की जननी भी sanskrit भाषा को ही बताया गया है। हमारे जितने वेद है, पुराण है, ग्रंथ है, जितने है साहित्य हमारे प्राचीन साहित्य वो sanskrit भाषा में लिखे गए हैं। तो हमें अपने राष्ट्र के बारे में जानना हो या हमें साहित्य पढ़ना हो, हमें वेदों को पढ़ना हो, तो हमें पहले sanskrit भाषा सीखनी होगी, sanskrit भाषा पढ़नी होगी। तो आज हम sanskrit भाषा के महत्व के बारे में ही इस चैप्टर में पढ़ेंगे। आप लोग देखिए, विश्वस्य उपलब्धासु भाषासु sanskrit भाषा प्राचीनतमा भाषा अस्ति। संसार की सभी भाषाओं में, संसार की सभी उपलब्ध भाषाओं में sanskrit भाषा सबसे प्राचीन भाषा है। इसका मतलब ये संसार में जितनी भाषा है ना, उन सब में सबसे प्राचीन भाषा कौन सी है? sanskrit भाषा है। तो संसार में उपलब्ध सभी भाषाओं में सबसे प्राचीन भाषा sanskrit भाषा है। भाषा ये अनेकासाम भाषा नाम जननी मता। यह भाषा सभी भाषाओं की जननी है, यानी यह भाषा अनेक भाषाओं की जननी, यानी इसी भाषा से सभी भाषाएं निकली है। प्राचीनियों ज्ञान विज्ञानियों निधि अस्याम सुरक्षित है। हमारा प्राचीन ज्ञान विज्ञान का जो खजाना है ना, इसी में सुरक्षित है। मतलब अगर आप प्राचीन भारत के बारे में हमें जानना है तो हमें sanskrit भाषा पढ़नी पड़ेगी, क्योंकि जितने भी साहित्य है वो sanskrit भाषा में ही लिखे गए हैं। sanskrit से महत्व विषय के नापी कथितम। sanskrit के महत्व के विषय में किसी ने कहा है, sanskrit के महत्व के विषय में किसी ने कहा है, भारत से प्रतिष्ठे दे, भारत की दो ही प्रतिष्ठा है, क्या क्या? sanskrit और संस्कृति। भारत की दो प्रतिष्ठा है, sanskrit और संस्कृति। यह भाषा अति वैज्ञानिक है, यह भाषा बहुत अधिक वैज्ञानिक है। भाषा कैसी है? बहुत अधिक वैज्ञानिक है। पूरा रिपीट कर रही हूँ। संसार की सभी भाषाओं में सबसे प्राचीन भाषा sanskrit भाषा है। यह भाषा अनेक भाषाओं की जननी है। प्राचीन ज्ञान और विज्ञान का खजाना इसी भाषा में सुरक्षित है। sanskrit का महत्व के बारे में किसी ने कहा है, sanskrit के महत्व के बारे में किसी ने कहा है कि भारत की प्रतिष्ठा केवल दो ही है, sanskrit और संस्कृति। मतलब भारत का मान सम्मान केवल दो है, क्या है? sanskrit भाषा और उसकी संस्कृति। यह भाषा अति वैज्ञानिक है, यह भाषा बहुत अधिक वैज्ञानिक है। केचन कथयति, कुछ कहते हैं कि संस्कृतम एव गणकस्य करते सर्वोत्तमा भाषा। कुछ कहते हैं कि sanskrit ही कंप्यूटर के लिए सबसे उत्तम भाषा है। कुछ व्यक्तियों का कहना है कि sanskrit भाषा ही कंप्यूटर के लिए सबसे अच्छी भाषा है, सबसे उत्तम भाषा है। अस्याम वांग्मय वेदे पुराणे नीतिशास्त्रे चिकित्सा शास्त्र आदि भी संबद्धम समृद्धम अस्ति। इसका जो साहित्य है ना, इसका साहित्य वेदों के द्वारा, पुराणों के द्वारा, नीति शास्त्र के द्वारा, चिकित्सा शास्त्र के द्वारा संपन्न है। मतलब इसके साहित्य भी सारी जो पुराण इत्यादि सब sanskrit भाषा में लिखे गए हैं।
इसका साहित्य वेद, पुराण, नीति शास्त्रों के द्वारा, चिकित्सा शास्त्र के द्वारा संपन्न है। कालिदासा नाम विश्व कवि नाम काव्य सौंदर्य अनुपम। कालिदास और और अधिक विश्व और विश्व कवियों का काव्य सौंदर्य अनोखा है। कालिदास का और विश्व के कवि है ना, उनका काव्य सौंदर्य कैसा है? अनोखा है, अनुपम है, मानी उनके समान कोई दूसरा नहीं है। कौटिल्य रचित रचितम अर्थशास्त्रम जगती प्रसिद्धम अस्ति। कौटिल्य के द्वारा रचित, कौटिल्य द्वारा लिखा गया अर्थशास्त्र जो साहित्य है वो संसार में प्रसिद्ध है। कौटिल्य ने कौन साहित्य लिखा था? अर्थशास्त्र। तो कौटिल्य के द्वारा लिखा गया अर्थशास्त्र साहित्य संसार में प्रसिद्ध है। गणित शास्त्र शून्य से प्रतिपादन सर्वश्रेष्ठ आर्यभट्ट अकरोत। और गणित शास्त्र में शून्य का प्रतिपादन यानी शून्य के बारे में सबसे पहले आर्यभट्ट ने बताया था। गणित शास्त्र में शून्य का प्रतिपादन सबसे पहले आर्यभट्ट ने किया था। चिकित्सा शास्त्र चरक सुश्रुत और योगदानम विश्व प्रसिद्धम। चिकित्सा शास्त्र में भी चरक और सुश्रुत इन दोनों का योगदान संसार में प्रसिद्ध है। चिकित्सा शास्त्र में भी चरक और सुश्रुत इन दोनों का योगदान संसार में प्रसिद्ध है। sanskrit यानी अन्यानि शास्त्राणि विदित्वा। sanskrit में अन्य शास्त्र विद्यमान है। तेसु वास्तुशास्त्रम, रसायन शास्त्रम, खगोल विज्ञान, ज्योतिष शास्त्र, विमान शास्त्र इत्यादि, जिनमें है वास्तुशास्त्र, रसायन शास्त्र, खगोल विज्ञान, ज्योतिष शास्त्र, विमान शास्त्र, ये सब उल्लेखनीय है। sanskrit में बहुत सारे शास्त्र है, जिनमें कौन कौन से प्रमुख है? वास्तुशास्त्र, रसायन शास्त्र, खगोल विज्ञान, ज्योतिष शास्त्र, विमान शास्त्र इत्यादि, ये सब क्या है इसमें उल्लेखनीय प्रमुख है। पुनः रिपीट कर रही हूँ। यह भाषा अत्यधिक वैज्ञानिक है। कुछ लोगों का कहना है कि sanskrit ही कंप्यूटर के लिए सबसे उत्तम होती है। sanskrit भाषा कंप्यूटर के लिए सबसे उत्तम है। इसका जो साहित्य है ना, वेदों के द्वारा, पुराणों के द्वारा, नीति शास्त्र के द्वारा, चिकित्सा शास्त्र के द्वारा संपन्न है। कालिदास और अन्य विश्व कवि का काव्य सौंदर्य बहुत अनुपम है। कौटिल्य के द्वारा रचित अर्थशास्त्र संसार में प्रसिद्ध है। कौटिल्य ने कौन सी किताब लिखी थी? कौन सा ग्रंथ लिखा? अर्थशास्त्र, जो कि पूरे संसार में प्रसिद्ध है। गणित शास्त्र में शून्य का जो प्रतिपादन सबसे पहले आर्यभट्ट ने किया था। गणित शास्त्र में शून्य के बारे में कि शून्य भी कोई गिनती है, कोई संख्या है, शून्य भी कोई संख्या है, इसका प्रतिपादन सबसे पहले आर्यभट्ट ने किया था। चिकित्सा शास्त्र में चरक और सुश्रुत का योगदान संसार में प्रसिद्ध है। sanskrit में अन्य बहुत सारे शास्त्र है। इसके अलावा sanskrit में बहुत अधिक अन्य शास्त्र है। कौन कौन है उसमें? वास्तुशास्त्र, रसायन शास्त्र, खगोल विज्ञान, ज्योतिष शास्त्र, विमान शास्त्र इत्यादि, ये सब sanskrit में उल्लेखनीय है। तो पूछे ना sanskrit में कौन कौन शास्त्र उल्लेखनीय है, तो आपको ये सब लिखना है। देखो आर्यभट्ट का तो कौन सा अर्थशास्त्र हो गया है ना, उसके अलावा वास्तुशास्त्र, रसायन शास्त्र, खगोल विज्ञान, ज्योतिष शास्त्र, विमान शास्त्र, ये सभी शास्त्र sanskrit में उल्लेखनीय है। जीरो का जो शून्य का प्रतिपादन किसने किया था? आर्यभट्ट ने किया था, ठीक है। और चिकित्सा शास्त्र में कौन कौन से चिकित्सक या विद्वान प्रसिद्ध है? चरक और सुश्रुत। तो इस तरह से हमारा चैप्टर आज के लिए इतना ही काफी है बेटा, बाकी हम कल पढ़ेंगे। Thank you.